तस्वीर में आप रितिक रोशन के साथ जिन्हें देख रही हैं, वो अपने वक्त के बहुत नामी प्रोड्यूसर डाइरेक्टर जे ओम प्रकाश जी है रितिक के नाना जी आज जे ओम प्रकाश जी का जन्द दिवस है 24 जन्वरी 1927 को सियालकोट में हुआ था हाला कि इनका बचपन और जवानी लाहौर में गुजरे पाकिस्तान के नामी शायर कील शिफाई और फैज एहमत फैज इनके दोस्त हुआ करते थे खुद जे ओम प्रकाश जी भी उर्दू भाशा के बहुत अच्छे जानकार थे आप इनकी फिल्मोग्राफी पर नजर डालेंगे तो इनकी लगभग हर फिल्म अंरेजी के ए अक्षर से शुरू होती है आज का पंच्छी, आई मिलं की बेला, आए दिन बहार के, आया सावन जूम के, आपकी कसम, आन्धी, आशा, आसपास, अरपन, आदमी खिलोना है उस फिल्म में रजनीकान और राकेश रोशन मुख्य भूमिकाओं में थे, और अपने डुग्गु भाईया यानी रितिक रोशन ने भी उस फिल्म में एक्टिंग की थी वैसे, रितिक रोशन से तो जे ओम प्रकाश जी ने 1980 की आशा फिल्म में भी ठूंके लगवाए थे और बदले में रितिक को 100 रुपए महंताना भी दिया था कल रितिक की फिल्म फाइडर रिलीज होगी अगर जे ओम प्रकाश जी जिन्दा होते तो बहुत खुश होते क्योंकि को रितिक वो बहुत प्यार करते थे आज के लिए इतना ही आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं और ऐसे ही अंकही कहानी के लिए हमारा चेनल सब्सक्राइब करें आभार